अगर आप उसे देखना चाहें तो उसका लिंक जो है आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वहाँ से जो है आप उस वीडियो को देख सकते हैं और इस सीरीज में एक हजार सेलेक्टेट को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज जो है आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिजे और साथ में जो है बेल आइकन भी अन कर लिजेगा तो चले दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों ये सभी important questions है तो आप इस वीडियो को पूरे ध्यान से और लास्ट अक जोरूर देखें और वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक चुरूर करें तो चले दोस्तों देखते हैं इस वीडियो का पहला प्रस्न है सबसे भारी धातु कोन है दोस्तों सबसे भा प्रित्वी की भूपर पट्टी पर सरवाधी कौन सा तत्व मिलता है वो मिलता है दोस्तों अक्सीजन प्रित्वी की भूपर पट्टी पर सरवाधी कौन सा तत्व मिलता है दोस्तों अक्सीजन नेस्ट कोचन है प्राकृतिक बरन के सिधान को किस ने परतिपादन किया दो दोस्तों चावल को पालिस करने से थाविन B विटामिन जो है नस्ट हो जाता है नस्ट कोशन है प्याज तथा लासुन में गंध किस तत्व के कारण होता है दोस्तों प्याज तथा लासुन में गंध जो है पोटासियम के कारण होता है नस्ट कोशन है किस पदार्थ को लगान से रक्ट का बहना रुख जाता है वह है दोस्तो फेरिक कौलराइड को लगाने से रख्त का बहना जो है रुख जाता है काफी महतबूल कोशन नेज्ट कोशन है निम्बु में कौन सा अमल पाया जाता है आए test है कौन सा विटामिन गर्म करने तरे जाता है वह दोस्तो फितामें सी को गर्ण करने पर नस्ट हो जाता है काफिंध को स्ञाहिक को स्याहिक के धब्यकों मिटाने के लिए आकचेलिक का प्रियोग कोंध की जाता हैudस्तो खाहना को जिядा कमल पाय जाता है नेस्ट कोशन है ग्वाइटर रोग का क्या कारण है दोस्तों ग्वाइटर रोग के कारण शरीर में आयोटीन की कमी हो जाती है नेस्ट कोशन है एपी कल्चर का संबंध किस छेतर से है दोस्तों एपी कल्चर का संबंध किस छेतर से है नेस्ट है सेरी कल्चर का संबंध किस चेतर से है दोस्तो सेरिकल्चर का संबंध जो है रे innovation उत्पादन से है काफी महतपूर्ड a doust net qu talent protein का पाचन किस अंग में होता है दोस्तो protein का पाचन जो है छोटी यात यानी मास्य में होता है नेस्ट कोशन है हीमोफिलिया किस परकार का रोग है दोस्तो हीमोफिलिया एक परकार का अनुवांसी की रोग है नेस्ट कोशन है दूद का फटना दूद से दही बनना यह किरिया किस से होता है वो होता है दोस्तो किडवन से दूद का फटना दूद से दही बनना यह किरिया किस से होता है दोस्तों किडवन से काफी महतपूर कोशन है दोस्तों नेस्ट कोशन है इंसुलीन की खोज किसने की दोस्तों इंसुलीन की खोज जो है बेटिंग यह बेस्टने की काफी महतपूर कोशन है दोस्तों नेस्ट परजीवी जो है प्लाजमोटियम होता है नेस्ट कोशन है विकास के उत्परवर्तन के सिधान्त को किसने परतिपादन किया वो किये थे दोस्तों हीगो डीप प्रीज ने काफी महतपूर कोशन है दोस्तों नेस्ट कोशन है धातवों के वेल्डिंग के लिए किसका उप्योग होता है दोस्तों धात्व के वेल्डिंग के लिए सिटिलीन केस का उप्योग होता है नेस्ट कोशन है पालिथिन किसका बहुलक है दोस्तों पालिथिन इथिलीन का बहुलक है नेस्ट कोशन है लोहा को जंग से बचाने के लिए क्या किया जाता है दोस्तों लोहा को जंग से ब नेस्ट कोश्चन है आसू में कौन सा एंजाइम पाया जाता है दोस्तो आसू में लाइसोजाइम एंजाइम पाया जाता है नेस्ट कोश्चन है मनुष्य के सरीर में सबसे बड़ी धमनी कौन है वो है दोस्तो महा धमनी नेस्ट है फोटोग्राफी पलेट पर किसकी कोटिंग की जाती है दोस्तो फोटोग्राफी प्लेट पर जो है सिल्वर ब्रोमाइट का जो है कोटिंग की जाती है काफी महत्पूल कोश्चन है दोस्तो नेस्ट कोश्चन है रक्त में गैसो का दान पदान किस अंग में होता है वो होता है दोस्तो फेफडा में नेस्ट कोश्चन है प्रिथविक आयू का परिकलन किस बीथी द्वारा किया जाता है दोस्तो प्रिथविक आयू का परिकलन जो है उरेनियम डेटिंग बीथी द्वारा किया जाता है काफी महत्पूल कोश्चन है दोस्तो दोस्तो इस वीडियों बस इतना ही दोस्तो आई पसंद होगा वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक चुरू कर दें दोस्तों और ऐसे इंपोर्टन वीडियो जाए आपको यहां पर मिलते रहेंगे आप बस वीडियो को लाइक कर दिया करें चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइक अन्पाएं थैंक्स फर वाची